हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब। मैं kushal sharma, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल kushal classes। तो देखिए, आज हम factorisation by using algebraic identity करने वाले हैं। ठीक है, लास्ट वीडियो में हमने algebraic Identities के बारे में पढ़ा था कि कितनी आइडेंटिटीज़ हम नॉर्मली यूज़ करने वाले हैं। ओके, सो factorisation हम पीछे जो करके आए थे वो करके आए थे middle term split method के अकॉर्डिंगली। ठीक है, लेकिन आज जो क्वेश्चंस हम लेकर चलने वाले हैं उन क्वेश्चंस में हम algebraic Identities की हेल्प लेंगे उनको फैक्टराइज करने के लिए। ओके, सो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, फर्स्ट क्वेश्चन हमारे पास क्या है, x square plus six x y plus nine y square. अगर आप इसको middle term split से देखेंगे तो यहाँ पर आ, मुझे नहीं लगता कि ये इतनी आसानी से आप कर पाएंगे। ठीक है, कई क्वेश्चंस ऐसे होंगे हमारे पास जिनको आप middle term split method से भी कर पाएंगे और उनको आइडेंटिटीज से भी कर पाएंगे। तो फिलहाल आज हमारा पूरा फोकस रहेगा आइडेंटिटीज़ पर। क्लियर? तो देखिए, जब भी हमारे पास तीन टर्म्स कहीं किसी algebraic expression में देखने को अगर मिलती है, ठीक है, तो डायरेक्टली आपका माइंड जो है वो ये देखिए फर्स्ट सेकंड इस तरह की आइडेंटिटी पर आना चाहिए। ठीक है, आ, एक ये फोर्थ आइडेंटिटी है जिसमें भी तीन टर्म्स हैं, लेकिन फिर और आप देखेंगे आगे तो तीन टर्म्स कंप्लीटली किसी और आइडेंटिटी में नहीं है। ठीक है, तो जैसे हमने ये दस आइडेंटिटीज़ लिखी थी तो दस आइडेंटिटी में से आपको पहले तो जो algebraic expression आपको दे रखी है उसका स्ट्रक्चर समझना है कि उसमें कितनी टर्म्स हैं, कैसी टर्म्स हैं। ठीक है, मैंने आपको लास्ट टाइम भी बोला था इन आइडेंटिटीज़ को आपको लेफ्ट टू राइट के साथ साथ राइट टू लेफ्ट भी समझना है। ठीक है, क्योंकि राइट साइड हमारी कैसी है, फैक्टराइज्ड फॉर्म है। मैं उस टाइम भी बता रहा था। अब हमें ये फैक्टराइज फॉर्म दी गई है, हमें उसको लेफ्ट साइड में कन्वर्ट करना है फैक्टर्स बनाने के लिए, यानी कि ब्रैकेट्स में कवर करने के लिए। ओके, सो देखिए फर्स्ट और सेकंड आइडेंटिटी अगर आप ध्यान से देखेंगे तो उसमें दो टर्म्स स्क्वायर में है। ओके, और बची जो टर्म है वो प्रोडक्ट फॉर्मेशन में है। क्लियर? और उसी में चेंजेस किस में आ रहा है, साइन में। प्लस और माइनस का किस पे डिपेंडेंसी आ रही है, इन साइंस पर। प्लस है तो प्लस, माइनस है तो माइनस, है ना। तो यूं समझिए कि अब देखिए तीन टर्म है, दस में से आइडेंटिटीज का बंटवारा हमने कर लिया, छाट ली हमने, है ना। अब आपको ये देखना है कि कौन सी दो टर्म स्क्वायर्स में है, एक तो ये और एक ये, ये दो टर्म स्क्वायर में है, लेकिन ये तो कंप्लीट स्क्वायर में बदली हुई है और ये वाली जो टर्म है वो y का तो स्क्वायर दिखा रही है लेकिन नौ का स्क्वायर नहीं है। तो यहाँ पर अब हमें नौ को स्क्वायर के रूप में लिखना पड़ेगा। ठीक है, तो अब हम उस आइडेंटिटी के राइट हैंड वाली जो साइड है उस जैसा स्ट्रक्चर बनाएंगे, ठीक है। देखिए कैसे, क्या हम नाइन को थ्री का स्क्वायर लिख सकते हैं और y पहले से ही स्क्वायर है, तो बीच वाले टर्म को फिलहाल हम एज इट इज़ रखेंगे, ठीक है। जैसे जैसे मैं बता रहा हूँ आप ध्यान से समझना। x ऑलरेडी स्क्वायर में था, यहाँ थ्री और y दोनों का स्क्वायर है, तो क्यों ना इन दोनों का स्क्वायर कॉमन ले लिया जाए, है ना, ठीक है। अब देखिए जो बीच वाली टर्म है वो हमारी वो टू ए बी वाली टर्म है, तो उसमें आपको यहाँ पर बिल्कुल भी ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है, ठीक है। एक सिंपल सा तरीका बताऊंगा, ट्रिक बताऊंगा कि आपको ये नहीं देखना कि भाई छः में से हमने दो अलग करना है तो कितना बचा क्या नहीं बचा, उसको कैसे टुकड़े करें कि भाई इन ब्रैकेट्स में इनको रखा जाए। आपको सिंपली ये देखना है कि स्क्वेयर्स में कौन है। देखिए एक्स स्क्वायर में है तो एक ब्रैकेट में एक्स रख दीजिए, यहाँ स्क्वायर में कौन है थ्री वाई, तो दूसरी ब्रैकेट में थ्री वाई रख दीजिए, ठीक है। अब आप इन तीनों का मल्टीप्लिकेशन करके देखिए, ये सिक्स एक्स वाई ही आएगा। देखिए टू इंटू थ्री सिक्स बन गया है ना, ये एक्स रहा, ये वाई रहा। क्लियर, सब कुछ हो गया। क्या हमें ज़्यादा कुछ सोचने की जरूरत पड़ी? बिल्कुल भी नहीं। तो अब आप नोटिस करेंगे ये जो स्ट्रक्चर है वो हमारी उस आइडेंटिटी का वन साइडेड पोर्शन बन गया। मैंने बस एक्स स्क्वायर और वाई स्क्वायर दोनों साथ साथ लिखे हुए थे, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, है ना। और इसकी एक तरफ साइड क्या थी, x plus y whole square. Clear, ठीक है। तो अब ये देखिए मैंने ये यहाँ नीचे क्यों लिखी है, क्योंकि अब जो हम आइडेंटिटी यूज़ करने वाले हैं वो आइडेंटिटी इस स्टेप में यूज़ करने वाले हैं, इससे अगले स्टेप में। तो जहाँ पर भी आप वो आइडेंटिटी यूज़ करें उसके तुरंत बाद उसको मेंशन करें, या आप ये कर सकते हैं कि इस आइडेंटिटी को यूजिंग में डाल दीजिए, ये कह के यूजिंग, कि देखो अब हम ये आइडेंटिटी यूज़ करने वाले हैं। क्यों? क्योंकि देखिए इस आइडेंटिटी की हमारे पास एक्स स्क्वेयर ये टर्म बन चुकी है, वाई स्क्वेयर ये देखिए ये टर्म बन चुकी है, दोनों पॉजिटिव में है, और ये टू एक्स वाई वाला जो स्ट्रक्चर है वो देखिए ये बन चुका है, है ना। तो इसको हमें कैसे बदलना है, इस आइडेंटिटी में देखिए एक्स का स्क्वायर है तो एक्स लिखा गया है, वाई का स्क्वायर है तो वाई लिखा गया है, ठीक है। और टू ए बी वाले पोर्शन में अगर प्लस है तो बीच में प्लस लिखा गया है, ठीक है। तो वही काम हम करेंगे। अब देखिए किसका स्क्वायर है, एक्स का, तो एक्स लिखा, फिर किसका स्क्वायर है, थ्री वाई का, तो थ्री वाई लिखा, ठीक है। फिर ये देखिए बीच में प्लस है तो हम भी यहाँ पर प्लस लिखेंगे, और फिर क्या करना है, ब्रैकेट की पावर टू।
क्लियर? अब हमें क्योंकि factorisation करना था तो इस दो पावर की ब्रैकेट को हम दो बार मल्टीपल में लिखकर दिखा देंगे। तो ये क्या हो गया हमारा factorisation, किसके थ्रू हुआ? आइडेंटिटी के थ्रू हुआ। क्लियर? तो जो स्ट्रक्चर है हमारे क्वेश्चन का, जिसको हमें फैक्टराइज करना है, उसके स्ट्रक्चर को हमें उन दस आइडेंटिटीज़ के स्ट्रक्चर से मैच करके देखना पड़ेगा कि किससे वो मैच कर रहा है। क्लियर? चलिए देखिए नेक्स्ट करते हैं। अब हमें डायरेक्ट इंडिकेशन नहीं मिल रहा कि भाई यहाँ दो टर्म स्क्वायर में नज़र आ रही है, लेकिन टर्म तो तीन है, तीन टर्म है, यानी कि पहली और दूसरी आइडेंटिटी लग सकती है। और पहली दूसरी आइडेंटिटी में ये कहते हैं भाई दो टर्म स्क्वायर में होनी चाहिए। तो हमने नोटिस किया भाई ये तो स्क्वायर में बदली जा सकती है, तो ये नौ भी तो बदला जा सकता है। लास्ट वाले क्वेश्चन में भी ऐसा ही था। तो देखिए चार को हम दो का स्क्वायर लिख सकते हैं, एक्स पहले से ही स्क्वायर में है, इस माइनस बारह एक्स को फिलहाल रेस्ट पे ही रहने देते हैं और नौ को लिख लिया तीन का स्क्वायर। क्लियर? अब ये देखिए इन दोनों की पावर दो है, हमने कॉमन ले ली, यहाँ तीन की पावर दो है, वो एज इट इज़ रहने देते हैं। तो अब जो बीच वाला जो स्ट्रक्चर है उसको आपको क्या करना है, हमें ये पता है कि उसमें टू ए बी आता है, माइनस है तो माइनस, और ए और बी के लिए हम दो ब्रैकेट बना लेंगे, ब्लैंक ब्रैकेट। अब इस ब्रैकेट में डालना क्या है, सिंपल सा तरीका बताया गया आपको, जो पावर के अंदर है, पावर के अंदर टू एक्स है तो टू एक्स लिख दीजिए, पावर के अंदर थ्री है तो थ्री लिख दीजिए। क्लियर? आपको सिंपली इतना काम करना है। ओके, सो अब ये देखिए, अब हम कौन सी आइडेंटिटी यूज करेंगे, यूजिंग आइडेंटिटी विच वन हम यूज करने वाले हैं x माइनस वाई। अच्छा, मैंने ए और बी में लिखी हुई थी तो मैं ए और बी में लिख देता हूँ। A minus B whole square किसके इक्वल होता है, A square plus B square minus two A B. तो देखिए हमने दो टर्म स्क्वायर में बदल ली थी, तो किसका स्क्वायर है, ए का, तो ए लिखेंगे, बी का स्क्वायर है बी लिखेंगे, बीच में माइनस टू ए बी है तो यहाँ पर भी माइनस आ जाएगा। तो सेम ऐसे ही किसका स्क्वायर है, टू एक्स का, तो देखिए टू एक्स लिखा, ठीक है। टू ए बी वाला पोर्शन नेगेटिव है, बीच में नेगेटिव आ गया। फिर किसका स्क्वायर है, थ्री का, तो थ्री लिख दिया। अब हमें क्या करना है, होल पावर टू, क्लियर। अब क्योंकि हमें फैक्टराइज करना है तो इस दो पावर वाले ब्रैकेट को हमें दो बार मल्टीपल में लिख के दिखाना होगा। ये हो गया हमारा factorisation, आसानी है।
चलिए देखिए एक और करते हैं। अब हमारे पास दो ही टर्म है, ठीक है। सो अभी देखिए कौन सी आइडेंटिटी में दो टर्म है, ये रही। और कोई आइडेंटिटी आप नोटिस करेंगे और कोई आइडेंटिटी नहीं है। एक सेकेंड, यहाँ भी है, ये देखिए लास्ट की दो। लेकिन अब इसमें और थर्ड आइडेंटिटी में आप नोटिस करोगे यहाँ पावर्स तीन तीन है, है ना, और जबकि ऊपर वाले में पावर कितनी है, दो है। और हमारे वाले क्वेश्चन में आप नोटिस करोगे उसमें भी दो पावर है। तो that means कि हम ये वाली आइडेंटिटी जो है वो यूज़ कर सकते हैं। अब इस आइडेंटिटी में चेंजेस कैसे आएंगे, चेंजेस आएंगे, चलिए मैं लिख देता हूँ इसको। डायरेक्टली पहचान तो हो गई, लेकिन उसमें क्या था कि कम्प्लीटली वे दोनों टर्म स्क्वायर में नज़र आनी चाहिए। तो यहाँ 25 और 16 जो है वो स्क्वायर में अभी नहीं है, तो इनको पहले हम स्क्वायर में बना लेते हैं। तो 25 किसका स्क्वायर है, 5 का, x ऑलरेडी स्क्वायर में है, 4 का स्क्वायर 16 होता है, y पहले से ही स्क्वायर में है। तो देखिए ये फाइव एक्स का होल स्क्वायर बन गया और ये फोर वाई का होल स्क्वायर बन गया, है ना। तो अब ये देखिए अब हम कौन सी आइडेंटिटी यूज़ करने वाले हैं, using identity which one, a square minus b square. उसको हम क्या लिख सकते हैं, एक ब्रैकेट में ए प्लस बी और एक ब्रैकेट में ए माइनस बी, यानी कि फर्स्ट टर्म दोनों में एज इट इज और सेकंड टर्म में एक बार पॉजिटिव साइन और एक बार नेगेटिव साइन। तो देखिए फर्स्ट टर्म और सेकंड टर्म, अब दो ब्रैकेट ऐसे बना लीजिए, first term and second term, और एक में प्लस और एक में माइनस। कई बार बच्चे ये बोलते हैं कि भाई पहले माइनस और फिर प्लस लिख सकते हैं, बिल्कुल लिख सकते हो, उससे कोई दिक्कत नहीं होगा, ठीक है। तो ये हो गया हमारा factorisation, बन गई दो ब्रैकेट्स, है ना। चलिए एक और करते हैं। अब है हमारे पास छः टर्म्स की एक्सप्रेशन, और छः टर्म की एक्सप्रेशन आप नोटिस करोगे, ये देखिए सेवन्थ में है, है ना, और इसमें भी है, जबकि इस वाले पोर्शन में एक एक्स्ट्रा ब्रैकेट और है, लेकिन हमारे पास तो नहीं है। दैट मीन्स कि ये वाली आइडेंटिटी तो दस में से देखिए छटनी हो गई और डायरेक्टली माइंड कहाँ सेट हो गया भाई, तीन टर्म्स तो स्क्वायर में बदलनी है और बाकी तीन terms two times of pair wise product में बदलनी है। तब जाकर हम ए का स्क्वायर है ए लिख सकते हैं, फिर बी का स्क्वायर है बी लिख सकते हैं, फिर सी का स्क्वायर है सी लिख सकते हैं, और बीच में साइन कैसे आएंगे प्लस के माइनस के, वो मैं फिर यहाँ बताता हूँ। तो देखिए सबसे पहला काम हमारा क्या रहेगा, इनको पावर में बदलना, स्क्वायर में बदलना, है ना। तो देखिए चार किसको, किस मतलब किसके स्क्वायर के रूप में लिखा जा सकता है, दो का स्क्वायर, तो इसको हम लिख सकते हैं टू एक्स का स्क्वायर। इस बार मैंने दोनों की पावर डायरेक्टली कॉमन ले ली, ठीक है। नाइन थ्री का स्क्वायर होता है, वाई पहले से ही स्क्वायर में था। सिक्सटीन फोर का स्क्वायर होता है, जेड पहले से ही स्क्वायर में था, है ना। और ये जो है अब हमें कैसे बदलनी है, टू फर्स्ट और सेकंड टर्म, फिर माइनस, फिलहाल इसको प्लस में ही रहने देंगे, टू, फिर से सेकंड एंड थर्ड टर्म, फिर से plus two, third and first term. Clear? अब इस चीज़ को ध्यान से समझिएगा, हमने लास्ट वाले तीन टर्म्स का स्ट्रक्चर तैयार कर लिया, two a b plus two b c plus two c a, that means वहाँ क्या है कि two time of first term यानी कि two x and then second term यानी कि थ्री वाई। क्लियर? फिर नेक्स्ट टू में क्या है, सेकंड और थर्ड टर्म, तो second term three y and third term कितनी है, four z. Clear? Then third term four z and first term यानी कि टू एक्स। लेकिन अब यहाँ आप एक चीज़ ध्यान देंगे कि इनके साथ तो नेगेटिव का साइन था, लेकिन मैंने तो कहीं पर भी नेगेटिव नहीं लगाया। देखिए ये दोनों तो पॉजिटिव बना दिए, तो नेगेटिव कहाँ गया? तो उस नेगेटिव को हम अब अरेंज करेंगे, ठीक है। कैसे अरेंज करना है वही समझने वाली बात है यहाँ पर, ठीक है, ध्यान से देखिएगा। जिन भी दो टर्म्स में नेगेटिव का साइन है, अच्छा इससे एक बात ध्यान आई कि इस पर्टिकुलर आइडेंटिटी में लास्ट की जो ये तीन टर्म्स है ना, इन तीनों टर्म्स में ना तो तुम्हें एक टर्म में नेगेटिव का साइन देखने को मिलेगा और ना तीनों की तीनों टर्म में नेगेटिव का साइन देखने को मिलेगा। तुम्हें नेगेटिव का साइन किसी दो टर्म्स में देखने को मिलेगा, या तो जैसे लास्ट टू में देखने को मिल रहा है, या फर्स्ट और लास्ट में हो सकता है, या फर्स्ट और सेकंड में हो सकता है, ठीक है। किसी भी दो टर्म में नेगेटिव देखने को मिलेगा, ना तो एक में और ना तीनों में देखने को मिलेगा। कभी भी नोटिस कर लेना इस पर्टिकुलर स्ट्रक्चर में। क्लियर? तो अब देख कैसे हम ध्यान रखें, देखिए जिन दो टर्म्स में नेगेटिव का साइन है हम क्या करेंगे, उन दोनों टर्म्स में ये देखेंगे कौन सा वेरिएबल कॉमन है। ये देखिए जेड वेरिएबल कॉमन है, है ना। सिंपल सी पहचान कर लो कि जिन दो टर्म्स में नेगेटिव है उसमें वेरिएबल कौन सा है, कॉमन जेड है फिलहाल। तो यूँ समझिए कि इस कंप्लीट एक्सप्रेशन में जहाँ जहाँ जेड है हम उसके साथ क्या लगा देंगे, माइनस, स्टार्टिंग से जैक, जैसे कि यहाँ स्क्वायर के अंदर भी, फिर यहाँ जेड है ये भी आ गया, फिर यहाँ जेड है ये भी नेगेटिव का आ गया। क्लियर? तो अब हम वो आइडेंटिटी यूज़ करने वाले हैं, यूजिंग आइडेंटिटी। कौन सी आइडेंटिटी है मेंशन कर देते हैं, A plus B plus C whole square किसके इक्वल होगा, A square plus B square plus C square plus two a b plus two b c plus two c a. देखिए स्ट्रक्चर एज इट इज बन चुका है। तो इसको कैसे लिखना है, पहले तो जो स्क्वायर के अंदर है वो लिखते जाइए। स्क्वायर के अंदर टू एक्स है, टू एक्स लिखा, स्क्वायर के अंदर थ्री वाई है, थ्री वाई लिखा, लेकिन थ्री वाई कैसा है, पॉजिटिव है स्क्वायर के अंदर, तो पॉजिटिव। फिर फोर जेड, फोर जेड, लेकिन फोर जेड कैसा है ब्रैकेट में, नेगेटिव, तो नेगेटिव, और फिर होल स्क्वायर। ये देखिए दो पावर आएगी। अब क्योंकि हमें फैक्टराइज करना था तो इसी दो पावर को हम क्या कर देंगे, ब्रैकेट्स में, दो ब्रैकेट के प्रोडक्ट के रूप में लिख देंगे। तो ये हो गया हमारा factorisation. ओके, होप सो समझ आ रहे होंगे। फिर भी अगर कोई डाउट रहे तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। ओके, और कंटेंट समझ आ रहा है तो प्लीज़ लाइक तो ज़रूर कर दीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कीजिए ताकि उनको भी कुछ ना कुछ सीखने को मिले। चलिए फिफ्थ करते हैं। फिफ्थ में देखिए इस बार हमारे पास कितने टर्म्स हैं, चार टर्म हैं। तो देखिए कौन सी आइडेंटिटी में चार टर्म है भाई, एक तो देखिए फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ में तो है नहीं, ये रहा फिफ्थ में चार टर्म है, सिक्स्थ में चार टर्म है, है ना, और कोई और कोई नहीं है। दैट मीन्स यही दो आइडेंटिटीज़ हम अब यूज़ करने वाले हैं। और ध्यान से देखिएगा इसमें चार टर्म में दो टर्म्स क्यूब में है और बाकी दो टर्म्स कुछ पर्टिकुलर अरेंजमेंट के साथ है। क्या कि three time of first term का स्क्वायर इंटू सेकंड टर्म और फिर three time of first term same second term square के साथ। क्लियर? तो देखते हैं क्या ऐसा सही स्ट्रक्चर है। बिल्कुल, ये देखिए दो टर्म क्यूब में है और फिर इन बची हुई दो टर्म्स को हमें थ्री टाइम्स के फॉर्मेशन में तैयार करना है, यानी कि हमें इसको उस जैसा बनाना है ताकि वो आइडेंटिटी जैसा नज़र आए। क्लियर? तो देखिए एट किसका क्यूब होता है, दो का, और ए का पहला से ही क्यूब था तो दोनों का क्यूब कॉमन ले लिया, बी पहले से ही क्यूब में है। ठीक है, अब इनको अरेंज करने का सिंपल सा तरीका है, आपको इनको टुकड़े के बारे में सोचने की ज़रूरत ही नहीं है। ठीक है, सिंपली आप क्या करोगे, थ्री एक ब्रैकेट लगाई, उसका स्क्वायर लिखा, दूसरी ब्रैकेट मल्टीपल में सिंपल, फिर थ्री इस बार एक ब्रैकेट सिंगल पावर के साथ और दूसरी ब्रैकेट दो पावर के साथ। क्लियर? अब आपको क्या करना है, पहले यहाँ पे जैसे ए का स्क्वायर है और ए के साथ कौन है ब्रैकेट में टू, तो इस टू ए को हम यहाँ यूज करेंगे, एक बार स्क्वायर पावर के साथ, ठीक है, और एक बार विदाउट स्क्वायर पावर के साथ। क्लियर? फिर दूसरे टर्म में हमारे पास किसका क्यूब है, बी का क्यूब, तो एक बार बिना पावर के साथ और एक बार पावर के साथ, बी एंड बी। तो देखिए सिंपल सा तरीका हो गया उस स्ट्रक्चर को बनाने का, है ना। तो कौन सी आइडेंटिटी हम यूज करने वाले हैं, यूजिंग आइडेंटिटी A plus B whole cube किसके इक्वल होता है? A cube plus B cube plus three A square B plus three A B square. Clear? तो ये क्या बन जाएगा? ये देखिए ए का क्यूब है तो ए लिखेंगे, बी का क्यूब है तो बी लिखेंगे। और आप एक चीज़ नोटिस करोगे कि यहाँ पर चार टर्म्स सारी की सारी पॉजिटिव हैं, दैट मीन्स कि यहाँ पर भी पॉजिटिव ही रहेगा। तो देखिए किसका क्यूब है? टू ए का, सो टू ए। किसका क्यूब है? बी का, तो बी। और सारी की सारी टर्म्स कैसी हैं? पॉजिटिव हैं, तो बीच में पॉजिटिव। और होल पावर क्या लगेगी? तीन। लेकिन अब क्योंकि हम क्या कर रहे हैं? फैक्टराइज, तो इसी को अब मल्टीपल में तीन बार लिखना होगा, है ना। तो ये हो गया हमारा factorisation. क्लियर? इससे जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो नेगेटिव के साथ है। ये वाली हमारी पॉजिटिव से रिलेटेड आइडेंटिटी थी, तो हम अब यूज़ करने वाले हैं इसकी नेगेटिव आइडेंटिटी को। तो देखिए फिर से चार टर्म ही है, दो टर्म ध्यान दोगे तो क्यूब में बदली जा सकती है। तो चौंसठ किसका क्यूब होता है? चार का, तो चार ए पहले से ही क्यूब में था, तो चार ए का क्यूब। सत्ताईस किसका क्यूब होता है? तीन का, तो तीन बी का होल क्यूब। फिर इसको हमें किसमें बदलना है अब? थ्री, एक ब्रैकेट स्क्वायर के साथ, एक बिना स्क्वायर। फिर बीच में प्लस है तो देखिए मैं प्लस लेके चल रहा हूँ, माइनस है तो मैं माइनस लेके चल रहा हूँ, ठीक है। फिर थ्री, एक ब्रैकेट बिना स्क्वायर के और एक स्क्वायर के साथ। तो देखिए पहली ब्रैकेट में फोर ए है तो एक बार स्क्वायर के साथ और एक बार बिना स्क्वायर के साथ, तो देखिए four A and four A. फिर थ्री बी है तो एक बार बिना ब्रैकेट के, मतलब बिना स्क्वायर के और एक बार स्क्वायर के साथ, three B and three B. तो अब कौन सी आइडेंटिटी लगी? Using identity A minus B minus का होल क्यूब। तो इसमें हम नोटिस करेंगे कि बी नेगेटिव का है, तो जहाँ जहाँ बी की ओड पावर है वो टर्म नेगेटिव की हो गई, ये देखिए, और जहाँ जहाँ इवन पावर है वो टर्म देखिए पॉजिटिव है, है ना। तो अब कौन क्यूब के अंदर है? फोर ए, तो फोर ए। कौन क्यूब के अंदर है? थ्री बी, तो थ्री बी। अब क्योंकि यहाँ पर हमें नेगेटिव्स नज़र आ रहे हैं, दैट मीन्स कि यहाँ पर भी नेगेटिव और होल पावर थ्री, तो ये क्या बन गया? Four A minus three B, again four A minus three B, again four A minus three B. Clear? तो ये थी हमारी factorisation की एक और प्रोसेस। चलिए नेक्स्ट करते हैं। इस बार आप नोटिस करोगे फिर से दो टर्म आ गई, लेकिन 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 ये देखिए पावर कितनी है? तीन। लास्ट आइडेंटिटीज, ये देखिए तीन पावर के साथ, है ना। तो कैसे ध्यान रखेंगे? दो टर्म्स हैं, दो टर्म्स में दोनों ही पावर क्यूब में हैं, तो दो ब्रैकेट बनेंगी। अब दो ब्रैकेट में कैसे ध्यान रखें, ये देखिए फर्स्ट एंड सेकंड, फिर फर्स्ट का स्क्वायर प्लस सेकंड का स्क्वायर और फिर फर्स्ट और सेकंड का प्रोडक्ट। अब ये देखिए अगर यहाँ प्लस है तो छोटी ब्रैकेट में प्लस और बड़ी ब्रैकेट में ए बी वाली टर्म अपोजिट साइन की, लेकिन अगर यहाँ माइनस है तो देखिए छोटी ब्रैकेट में माइनस और बड़ी ब्रैकेट में ए बी वाली टर्म अपोजिट साइन की। ठीक है, इस तरीके से आप इनमें लिंक बना सकते हैं, इनको ध्यान रख सकते हैं। तो देखिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो हमें इनको क्यूब में बदलना होगा। सत्ताईस किसका क्यूब होता है, तीन का। वाई पहले से ही क्यूब में है। एक सौ पच्चीस किसका क्यूब होता है, पाँच का। जेड पहले से ही क्यूब में है और ये पॉजिटिव साइन के साथ है, है ना। तो ये डायरेक्टली हमारे पास अब हम आइडेंटिटी यूज कर सकते हैं। क्या है, a cube plus b cube को हम क्या लिख सकते हैं, ए प्लस बी, फिर दूसरी ब्रैकेट में a square plus b square minus a b. Clear. तो देखिए पहले ब्रैकेट में थ्री वाई, क्योंकि ब्रैकेट में कौन है, थ्री वाई, फिर दूसरे ब्रैकेट में फाइव जेड है, फाइव जेड, और अब ये देखिए बीच में प्लस है तो यहाँ पर प्लस, फिर नेक्स्ट ब्रैकेट में क्या होगा, जो ब्रैकेट में है उसका स्क्वायर, ए का स्क्वायर, फिर प्लस, फिर ब्रैकेट में फाइव जेड है, फाइव जेड का स्क्वायर, फिर माइनस ब्रैकेट में जो क्वांटिटीज़ हैं पावर के अंदर उनका प्रोडक्ट। अब फाइनली हम इसको यही नहीं छोड़ सकते, हमें ब्रैकेट के अंदर जो और छोटी ब्रैकेट्स हैं उनको क्या करना है, ओपन करना है। तो थ्री का स्क्वायर नाइन, वाई का स्क्वायर वाई स्क्वायर, फिर फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव, जेड का स्क्वायर, और ये थ्री इंटू फाइव फिफ्टीन और वाई इंटू जेड। अभी देखिए अब हम इसका और आगे factorisation नहीं कर सकते, क्योंकि अगर कर सकते होते तो आइडेंटिटी में ऑलरेडी वो कर दिया गया होता। क्लियर। तो ये हमारी factorisation हो गई। अब जो एट्थ क्वेश्चन है वो इसी की नेगेटिव आइडेंटिटी पर बेस्ड है, तो यहाँ नेगेटिव आ जाएगा और यहाँ पॉजिटिव हो जाएगा। तो चलिए पहले इसको क्यूब में बदलते हैं। तो सिक्सटी फोर किसका क्यूब होता है, फोर का। ये एम पहले से ही क्यूब में है, ये आई थिंक सेवन का क्यूब होता है और एन पहले से ही क्यूब में है, है ना। तो कौन सी आइडेंटिटी अब हम यहाँ पर यूज करेंगे, a cube minus b cube किसके इक्वल होता है, छोटी ब्रैकेट में नेगेटिव और बड़ी ब्रैकेट में ए बी वाली टर्म पॉजिटिव हो जाएगी। ठीक है, तो ये देखिए छोटी ब्रैकेट में four m minus seven n और बड़ी ब्रैकेट में क्या हो जाएगा, फोर एम का स्क्वायर प्लस सेवन एन का स्क्वायर और प्लस हो जाएगा इस बार four m multiply seven n.
है ना। तो फाइनली हमें ब्रैकेट के अंदर जो एक और छोटी ब्रैकेट है उनको ओपन करना ही पड़ेगा। तो चार का स्क्वायर सोलह, एम का स्क्वायर, सात का स्क्वायर फोर्टी नाइन, एन का स्क्वायर, चार और सात अट्ठाईस, पाँच और एन सॉरी एम और एन आपस में मल्टीप्लाई हो गए। तो ये हो गया हमारा factorisation. क्लियर। चलिए लास्ट क्वेश्चन करते हैं आज के लिए। ये हमारे कौन सी आइडेंटिटी पर बेस्ड है? फिर से चार टर्म्स हैं, है ना, चार टर्म अब हमारे पास एक और आइडेंटिटी में है, ये देखिए, लेकिन इसमें और इनमें क्या डिफरेंस है? ऊपर ये जो थी इनमें दो दो टर्म्स क्यूब में थी, ये देखिए, है ना, और इसमें हमारे पास तीन टर्म्स क्यूब में है और एक टर्म इनके मल्टीपल्स की फॉर्मेशन में है, है ना। तो हमें पहले तो ऐसा सा स्ट्रक्चर तैयार करना है और उस स्ट्रक्चर को फिर हम इसमें बदल देंगे। क्लियर। चलिए, हम्म, चलिए मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ, लिखने का थोड़ा सा टाइम बच जाएगा। कॉपी, ठीक है। सो चलिए देखिए, सबसे पहले तो हमें तीन टर्म्स क्यूब में बदलनी है। सो ये देखिए सत्ताईस किसका क्यूब होता है? तीन का। एक्स पहले से ही क्यूब में है, फिर वाई पहले से ही क्यूब में है, जेड भी पहले से ही क्यूब में है, लेकिन ये जो टर्म्स हैं इनको हमें थ्री ए बी सी ऐसे बदलना है। तो ए कौन है? थ्री एक्स, बी कौन है? वाई, सी कौन है? जेड। क्लियर, तो ये हो गया। तो अब हम वो आइडेंटिटी जो है वो यूज़ करेंगे, that one using identity. So देखिए हमारे पास A cube plus B cube plus C cube, जो क्यूब के अंदर है उनको लिखा जा रहा है। तो क्यूब के अंदर कौन है? थ्री एक्स, फिर प्लस, फिर क्यूब के अंदर वाई है, फिर क्यूब के अंदर जेड है। तो देखिए एक ब्रैकेट तो ये ऐसी बन गई। फिर दूसरे ब्रैकेट में हमें क्या करना है, क्यूब के अंदर जो है उसका स्क्वायर, देखिए क्यूब के अंदर ए है तो ए का स्क्वायर हो रहा है, तो यहाँ क्यूब के अंदर थ्री एक्स है तो थ्री एक्स का स्क्वायर, फिर वाई है तो वाई का स्क्वायर करूँगा, फिर जेड है तो जेड का स्क्वायर करेंगे। तो देखिए Y square and Z square, ठीक है। फिर माइनस टू टू का पेयर, तो माइनस फर्स्ट एंड सेकंड, फिर माइनस सेकंड एंड थर्ड, फिर माइनस थर्ड एंड फर्स्ट, ठीक है। अब फाइनली हमें ब्रैकेट के अंदर की छोटी ब्रैकेट्स को ओपन करना है, ख़त्म। तो देखिए थ्री का square nine x square plus y square plus z square, और ये क्या हो जाएगा three x y minus y z minus three z x. तो ये हो गया हमारा फाइनल factorisation.
क्लियर? बड़ी गंदी फोटो थी। <laughs> ओके, सो इसी के साथ हमने कुछ factorisation के क्वेश्चंस कंप्लीट किए, किसकी हेल्प से? आइडेंटिटीज़ की हेल्प से। होप सो आपको ये समझ आए होंगे, काफ़ी कुछ सीखने को भी मिला होगा। हालांकि आइडेंटिटीज़ का हम और भी काफ़ी तरीके से यूज़ करते हैं, वो हम फिर नेक्स्ट कभी वीडियो में देखेंगे। ओके, सो कंटेंट अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक तो करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी करें। ओके, और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि कंटेंट कैसा लगता है आपको। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।